नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शब्द और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RET information bulletin 2021 के बारे में। जैसा कि मैंने बताया था कि BHU, BHU के PhD admission 2022 के लिए आ गए हैं और आप यहाँ से यहाँ पर 21 देख के कंफ्यूज मत होइएगा। 21 के जो एडमिशन है वो 22 में ही होंगे, इसका एग्जाम भी 22 में होगा। जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि इसकी जो लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की वो है 15 फरवरी और आपका जो रेट का एग्ज़ाम है, एंट्रेंस टेस्ट जो है वो होगा 16 मार्च को, ठीक है। तो आपको यहाँ पर मैं पूरे इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ इस वीडियो में, तो डिटेल में चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले यहाँ पर देखिए कुछ यूनिवर्सिटी के बारे में लिखा हुआ है, यूनिवर्सिटी एट ग्लांस लिखा हुआ है और उसके बाद में PhD research RET। देखो यहाँ पर पहली बात है, दो, दो तरह से एडमिशन होता है और दो तरह से एडमिशन कैसे होता है। पहला होता है आप रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट देकर, यानी कि RET entrance देकर, एंट्रेंस देकर PhD में एडमिशन ले सकते हैं, जिसके लिए आपके पास सिर्फ PG होना चाहिए और वो भी 55% मार्क्स के साथ में PG complete होना चाहिए आपका, ठीक है। तो आप ये RET का फॉर्म भर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपका नेट और JRF qualify है या फिर आप MPhil कर चुके हैं, इसमें से कोई भी आपके पास कोई एक चीज़ है, तो फिर आप डायरेक्ट एग्जेम्प्ट कैटेगरी में जाकर सिर्फ इंटरव्यू के इंटरव्यू देकर PhD में एडमिशन ले सकते हैं। ये नॉर्मल चीज़ें हैं। और फेलोशिप भी मिलती है इसमें, अमाउंट नहीं लिखा हुआ है लेकिन फेलोशिप मिलती है। ये देखिए बहुत ही अच्छा इसका मैप है, ये BHU का मैप है और देखिए एकदम सितारे जैसा लगता है, चाँद के जैसा लगता है, ठीक है। तो ये मैंने अच्छा लगता है मुझे, इसलिए मैं डाल दिखा रहा हूँ यहाँ पर आपको। यूनिवर्सिटी एट ग्लांस देखिए और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें यूनिवर्सिटी के बारे में लिखी हुई हैं, आप आपको मौका मिले तो पढ़ लीजिएगा। ये जो PDF है अगर आपको नहीं मिल रही है तो मैं इसको अपने Telegram channel पर डाल दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और बहुत कुछ चीज़ें यहाँ पर एलुमनाइज के बारे में दी हुई है, कौन कौन किन किन लोगों ने किया है। हाँ, तो यहाँ पर देखिए PhD थ्रू इंटरेस्ट दो तरीके से होता है, डायरेक्ट एडमिशन होता है रेट एग्जाम के थ्रू और एक होता है एंट्रेंस एंट्रेंस के थ्रू, यानी कि थ्रू रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू, तो जैसे मैंने बताया आपको। और PhD इंटीग्रेटेड MPhil और PhD and MPhil programmes के लिए ये चीज़ें आई हैं। और <clears throat> मैं आपको सारा दिखाऊंगा किसमें कितनी सीटें हैं और सीट्स की संख्या दिखाऊंगा। एक सेकेंड, एक सेकेंड। सब्जेक्ट्स आपके बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पर, सब्जेक्ट की कमी नहीं है, आपको कोई भी सब्जेक्ट आपको मिल जाएगा मुझे लग रहा है, क्योंकि सब्जेक्ट्स बहुत सारे हैं BHU में और BHU बहुत ही प्रोमिनेंट यूनिवर्सिटी है, आप सभी जानते होंगे। देखिए मिनिमम एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स और qualifying examinations and percentage of marks, देखिए ये यहाँ पर लिखा हुआ है। देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ पर वही चीज़ है जो मैंने बताया आपको, जो आपका एग्ज़ाम है वो फिफ्टी, फिफ्टी फाइव परसेंट आपके PG में होने चाहिए। लॉ के बारे में दिया हुआ है, Education के बारे में दिया हुआ है, मेडिसिन के बारे में दिया हुआ है, आयुर्वेदा के बारे में दिया हुआ है, डेंटल साइंस के बारे में दिया हुआ है, विजुअल आर्ट्स के बारे में दिया हुआ है, faculty of environment environment and statistical development के बारे में दिया हुआ है। यहाँ पर सब आप देख सकते हैं। और ये कैलकुलेशंस आपके लिए अभी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पर।
उसके बाद में हम देख लेते हैं थोड़ा सा एमफिल प्रोग्राम में भी वही चीज़ें होंगी। एमफिल प्रोग्राम के बारे में आप अलग से देख लीजिएगा, मैं यहाँ पर बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो, इसलिए मैं यहाँ पर बता नहीं रहा हूँ। चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है वही बताऊँगा आपको। अब हम सीट की बात कर लेते हैं। देखो सीट जो है कितनी कितनी है, अरेबिक में है जैसे तीन सीटें हैं। यहाँ पर देखिए रेट और रेट एग्जेम्प्ट वालों के लिए सीटें दी हुई हैं, ठीक है। अगर आपका नेट क्वालिफाई है तो आपको रेट एग्जेम्प्ट में जाना है, अगर आपका नेट क्वालिफाई नहीं है तो आपको रेट में जाना है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो इसी तरह से हम देख लेते हैं यहाँ पर, जैसे फ्रेंच में छः सीटें हैं और रेट वाली और रेट एग्जाम्प्ट वाली तीन सीटें हैं। इस बार मैंने देखा है पैटर्न थोड़ा सा कि जो रेट रेट के थ्रू जो जा रहे हैं बच्चे उनमें आपकी सीटें ज़्यादा हैं और जो रेट एग्जाम्प्ट वाले बच्चे हैं उसमें सीटें कम हैं, ठीक है। थोड़ी सी आ, मुझे लगा क्योंकि मैंने कॉमर्स का देखा था तो कॉमर्स में कॉमर्स का बता देता हूँ आपको, रुकिए एक मिनट। जैसे आप यहाँ पर देखते जाइए, हाँ कॉमर्स में देखिए आठ सौ सत्तर इसका कोड है और पच्चीस सीटें रेट से हैं। अगर जो एंट्रेंस जिन्होंने नेट क्वालिफाई नहीं किया उनको पच्चीस सीटें दी हुई हैं और जो रेट नेट क्वालिफाई कर चुके हैं उनके लिए दस सीटें हैं सिर्फ यहाँ पर। सब्जेक्ट है उसमें कितनी सीटें मिली हुई हैं, अगर आपको ये डिटेल में देखना है तो आप मेरे Telegram channel पर देख लीजिएगा। और वहाँ यहाँ पर भी मैं थोड़ा स्क्रॉल कर रहा हूँ। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं जो टेस्ट होता है, जिस जिन जिन लोगों को टेस्ट देना है उनके बारे में क्या यहाँ पर दिया हुआ है। सबसे बड़ी पहली बात यह है, टेस्ट जो होगा आपका वो for admission PhD integrated MPhil program के लिए जो टेस्ट होता है, टेस्ट ए में हो आपका सब्जेक्ट नॉलेज देखेंगे, सब्जेक्ट नॉलेज के ऊपर क्वेश्चंस आएंगे और assessment of logical and analytical capability and research methodology आपके बारे में यही होगा। रिसर्च मेथोलॉजी जो नेट पेपर में पूछी जाती है वही होगी और टेस्ट ए में यही सब चीज़ें हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें सौ क्वेश्चन, सौ एम सी क्यूज़ आएंगे आपके। सौ एम सी क्यू में से एक सौ बीस नंबर, एक सौ बीस मिनट में यानी कि दो घंटे में आपको एक सौ सौ क्वेश्चन करने होंगे, तीन सौ मार्क्स के होंगे और हर एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा। और एक और अगर आपको सही आंसर मिलेगा तो अगर आप सही आंसर देंगे तो आपको हर एक क्वेश्चन के लिए तीन तीन मार्क्स मिलेंगे। अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं तो आपको एक नंबर काटा जाएगा आपका, ठीक, डिडक्ट किया जाएगा। माइनस मार्किंग यहाँ पर माइनस मार्किंग यहाँ पर तैंतीस परसेंट की है, ये देख लीजिए आप इसके हिसाब से। और उसके बाद में टेस्ट भी जो होगा वो होगा आपका पर्सनल इंटरव्यू, जो सभी को देना है, चाहे वो रेट एग्जाम वाले हों चाहे रेट वाले हों, ठीक है। जिन्होंने अपना पढ़ते रहिए। सब्जेक्ट जो होगा आपका पीजी लेवल का ही सब आता है जो पीजी में होता है। और अगर आपको ज़्यादा ब्रीफ में चाहिए तो आप नेट की जो नेट का जो सिलेबस है उसको अगर आप देख लेंगे पूरा तो भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। सबसे बड़ी बात जो फ़ीस है इसकी फ़ीस देखिए एस सी एस टी के लिए चार सौ रुपये फ़ीस है और अदर्स के लिए ओ बी सी जनरल के लिए आठ सौ रुपये फ़ीस है यहाँ पर फॉर्म फिल करने की, ठीक है। तो ये चीज़ ऑनलाइन आपका टेस्ट होगा, ऑनलाइन होगा। और जो इसकी सिटीज़ हो सकती हैं, सेंटर की सिटीज़ आप देख सकते हैं अपनी अपनी स्टेट में। और यूपी वालों के लिए तो आप ये बता दूंगा, यूपी वही सब जो जितने सारे जो प्रोमिनेंट होते हैं जगह जो होती हैं जहाँ पर होता है वहीं पर होगा, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। आपके शहर में भी पड़ सकती है और आपको यहाँ पर ऐसा नहीं कि आपको जाना पड़ेगा बनारस फ़िलहाल। और डेट बता दी इन्होंने बीस तारीख से पंद्रह फरवरी लास्ट डेट है। और उन्नीस नौ मार्च को क्या होगा आपका, नौ मार्च को ऑनलाइन अवेलेबिलिटी एडमिट कार्ड आपके नौ मार्च को आ जाएंगे। और आपका जो एग्ज़ाम है रेट का एग्ज़ाम है वो सोलह मार्च को होगा, ठीक है।
टेस्ट ए और टेस्ट बी जो होगा वो फिर बाद में बताया जाएगा कब होगा। में सबसे इंपॉर्टेंट डेट आपके लिए 15 फरवरी है पहले फॉर्म फिल करने की, और एडमिट कार्ड आपके 9 मार्च को आ जाएंगे और 9 मार्च के बाद में जो आपका रेट का एग्जामिनेशन है वो 16 मार्च को होगा, ठीक है। उसके बाद इसके बाद में important instructions candidates appearing in BHU, वही सब चीज़ें हैं, जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो पढ़ लीजिएगा अपने आप से, ज़्यादा कुछ यहाँ पर है नहीं खास, वही सब चीज़ नॉर्मल चीज़ें हैं जो होती हैं, ठीक है। और declaration of result, exam category, registration of foreign national भी डाल सकते हैं यहाँ पर एडमिशन्स के लिए, और अपनी जो चीज़ें हैं उनके हिसाब से आप कर लीजिएगा। फेलोशिप देखिए, फेलोशिप के बारे में लिखा हुआ है कि अगर अगर आपको अगर आपने नेट को जो नेट का एग्ज़ाम है वो आपने दिया था और आपको लग रहा है कि आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा तो आप नेट एग्जाम कैटेगरी में डाल सकते हैं, और लेकिन आपके लिए रिस्क होगा कि आपका निकलना चाहिए, आपको कंफर्मेशन आपकी होनी चाहिए कि हाँ आपको आपका नेट हो रहा है। इसके अलावा जो लोग कुछ लोग कहते हैं कि आपको फेलोशिप मिलेगी नहीं मिलेगी, तो कंफर्म मिलेगी। यहाँ पर BHU में फुल टाइम अगर आप पीएचडी करेंगे तो स्कॉलर्स, अगर आप फुल टाइम रिसर्च स्कॉलर होंगे तो आपको कुछ फेलोशिप दी जाती है यहाँ पर, ठीक है। अगर आप जेआरएफ क्वालिफाई है तो नहीं दिया जाएगा, अगर आप अगर आपको कहीं और से फेलोशिप मिल रही है तो फिर नहीं दिया जाएगा, अगर आपको नहीं मिल रही कहीं से तो आपको BHU की तरफ से ज़रूर से ज़रूर आपको यहाँ पर दिया जाता है, फेलोशिप दी जाती है, ठीक है। ये भी एक चीज़ है और एक अच्छी बात है, ये आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं BHU की तरफ से, उसमें एक फेलोशिप भी शामिल होता है, ठीक है। तो यही इन्फॉर्मेशन है पूरी, हमने रेट RETinformation Bulletin पूरा देख लिया है, एक बार गो थ्रू कर लिया है अगर, और इसको आप अपने हिसाब से भी पढ़ सकते हैं। मैं ये जो पीडीएफ है उसको अपने Telegram channel पर डाल दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सो ठीक है, so thank you guys, God bless you all.